Hello friends, welcome to my channel crafting Alisha Jain twenty. मैं हूं अलीशा और आज मैं आपको एक राउंड मेकअप किट बनाना सिखाऊंगी। ये देखिए, ये कुछ ऐसी दिख रही है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा मेरा और भी वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 8 इंचेस बाय 8 इंचेस का पहले पीस लिया था, फिर उसको 7.5 इंचेस पर गोल आकार में कट कर लिया है। तो ऐसे हमें टू क्विल्टेड पीसेस चाहिए राउंड सर्कल्स का। उसके बाद हमें एक क्विल्टेड पीस चाहिए होगा यहाँ पर, जिसका मेजरमेंट मैंने यहाँ पर लिया है 19.5 बाय 3 इंचेस। इसका हमें सिर्फ एक ही क्विल्टेड पीस चाहिए होगा। उसके साथ मैंने यहाँ पर इसका एक प्लेन पीस भी लिया है, जिसका मेजरमेंट मैंने यहाँ पर सेम लिया है 19.5 बाय 3 इंचेस। तो एक क्विल्टेड हो गया हमारा और एक प्लेन। अब इसके बाद हमें यहाँ पर चाहिए four by four point five inches का एक और क्विल्टेड पीस, और इसके साथ ही हमें सेम मेजरमेंट का ये प्लेन पीस चाहिए। उसके बाद हमें ज़िप चाहिए। जिप जो ज़िप है उसका मेजरमेंट मैंने यहाँ पर ट्वेंटी इंचेस रखा है। अब इसके बाद हम अपना ये वाला पीस लेंगे और ज़िप लेंगे। ज़िप को ऐसे उल्टा करते हुए इस पीस के ऊपर ऐसे करके रख देंगे और इसके बाद यहाँ पर अपना प्लेन पीस लेंगे। तो प्लेन पीस को हमें उल्टा करके ना इसके ऊपर रख देना है ऐसे करके, और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी। अब इसे ना सीधा कर देंगे हम। सीधा करने के बाद इसके ऊपर प्रेस्टीज दे देंगे। देखिए मैंने प्रेस्टीज भी दे दी। अब मैं नीचे की तरफ से भी सिलाई लगा दूंगी और इसको इसके ऊपर अटैच कर दूंगी। अब इसके बाद ये वाला मैं क्विल्टेड पीस लूँगी, इसको इसके ऊपर ऐसे करके रख के ना, इसको इसके ऊपर ऐसे करके रखते हुए हम प्लेन पीस लेंगे, इसको ऐसे इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाया मैंने। अब ये जो एक्स्ट्रा होगा ना उसको मैं कट कर दूँगी। एक्स्ट्रा वाले को मैं यहाँ से कट कर रही हूँ। मैंने इसको कट कर दिया। अब इसके बाद इसको ऐसे करके हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद यहाँ से ना मेजरिंग टेप लेंगे। मेजरिंग टेप को इसके ऊपर रख कर ना यहाँ से हम 23 इंचेस देखेंगे। तो ये मेरा पूरा 23 इंचेस है। थोड़ा ज़्यादा होगा तो कोई बात नहीं, बीच में आ जाएगा।
अब ये जो सर्कल है ना हमारा, दोनों में से कोई भी एक सर्कल ले लीजिए और उसका यहाँ से ऐसे करके कहीं भी मार्क लगा लीजिए। उसके बाद ऐसे राउंड करते हुए मेजरिंग टेप को
आपका 23 आ रहा है वो देख लीजिए। ये देखिए मेरा 23 आया।
ये देखिए हमारा जो 23 है वो दोनों तरफ से आ रहा है। अब इसके बाद हम अपना ये वाला पीस लेंगे और ये जो ऊपर में मैंने ये लगाया था ना, इसको ऐसे करके दूसरी साइड में रखेंगे, यहाँ जहाँ पर नहीं लगाया। ऐसे करके रखने के बाद इसको ऐसे उल्टा करके ऐसे बीच वाला पार्ट फोल्ड करके ना इस प्लेन पीस को ऐसे उल्टा करके इसके ऊपर रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। ये देखिए मेरी सिलाई लग चुकी। अब इसके बाद हम इसको सीधा कर देंगे। तो ये देखिए मेरा ये कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद ये वाला जो पोर्शन है ना, यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा बच गया है मेरा ऊपर से, तो मैं इसको कट कर दूँगी। अब हम यहाँ से और यहाँ से प्रेस्टीज दे देंगे और यहाँ पर यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए मेरा ये रेडी हो गया। अब मैं इसे सीधा कर लूँगी। अब इसके बाद मुझे लेना है अपना ये सर्कल। सर्कल के ऊपर ऐसे करके इस पीस को हम रखेंगे और ऐसे यहाँ पर हम इसको साथ में जोड़ते जाएंगे, मतलब यहाँ से पूरा सिलाई लगा दीजिए ऐसे राउंड में। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। अब इसके बाद हम अपना दूसरा सर्कल लेंगे और इसको भी हम इसके साथ अटैच कर देंगे। ऐसे करके पूरा इसको अटैच कर देना है। ये देखिए हमारा ये ऐसे करके रेडी हो गया। अब इसके बाद हम इसके ऊपर कोर लगाएंगे। तो पहले तो हम यहाँ पर 24 इंचेस का पूरा एक प्लेन पीस ले लेते हैं। यहाँ से हमें 3 इंचेस लेना है और उसका जो पूरा लेंथ है वो होगा हमारा 24 इंचेस। अब इसके बाद इसको ऐसे करके फोल्ड कर लीजिए और इसको बीच में से कट कर लीजिए मार्क करके। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक लाइन लगा लिया। अब इसको हम कट कर देंगे, इससे हमारी बड़ी सी कोर बन जाएगी।
तो यहाँ पर जो कोर है उसका मेज़रमेंट मैंने यहाँ पर 48 इंचेस रखा है। तो अब हम अपना कोर अटैच करेंगे। तो उसके लिए मैं पहले इसका ज़िप खोल दूँगी और उसके बाद यहाँ से ऐसे कोर को फोल्ड करते हुए इसके ऊपर रख देंगे हम ऐसे, और इसके बाद इसको ऐसे करके सिलाई लगाते रहेंगे यहाँ पर।
तो यहाँ पर मैं आपको एक बार सिलाई लगाकर बता देती हूँ।
तो ये देखिए मेरा कोर लग गया। अब इसके बाद इसको हम ऐसे करके डबल फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसको बस ऐसे करके डबल फोल्ड करना है। ये देखिए ये हमारा पूरा रेडी हो चुका है। अब ये देखिए मैं आपको इसे खोल कर दिखा देती हूँ। तो ये बीच से ऐसा लग रहा है। अब इसके बाद हम इसका हैंडल बनाएंगे। तो हैंडल बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने seven by four point five inch का एक प्लेन पीस लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने सेवन बाय टू इंचेस का एक और पीस लिया है आटा बैग का। अब इसके बाद आप इसको उसके बाद प्लेन पीस को ऐसे करके फोल्ड कर लेना है। उसके ऊपर हम ये आटा बैग को रखेंगे, यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए हमारा तीनों अटैच हो जाएगा आपस में। उसके बाद हम इसको सीधा कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसको सीधा कर दिया है। अब हम इसके ऊपर प्रेस्टीज दे देंगे दोनों तरफ से और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने चारों तरफ से सिलाई लगा दी। तो अब ये जो मेरे थ्रेड्स निकले हुए हैं उसको मैं कट कर दूँगी। उसके बाद मैं अपना यहाँ पर मेकअप किट लूँगी। मेकअप किट लेने के बाद अब मैं इसके ऊपर हैंडल अटैच कर दूँगी। तो हमें यहाँ से मिडल पार्ट निकालना होगा। इसको ऐसे करके फोल्ड करके उसके बाद ऐसे देखिए ऐसे करके फोल्ड कर लीजिए चारों तरफ से और यहाँ से हम मिडल निकाल देंगे।
तो ये देखिए, यहाँ से मैंने मिडल निकाल दिया था ना, अब यहाँ से लाइन लगाकर यहाँ से इसको ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर हम सिल देंगे। और दूसरी तरफ़ से भी हम इसको ऐसे करके थोड़ा सा फोल्ड करेंगे। थोड़ा ज़्यादा ही कर लीजिए, एक इंच। यहाँ पर दोनों तरफ़ से हम क्रॉस लगाएँगे। ऐसे करके ना क्रॉस लगा देंगे ऊपर सिलाई से ही। यहाँ पर भी हम ऐसे क्रॉस करके सिलाई से लगा देंगे हैंडल को। ये देखिए, मेरा हैंडल रेडी हो गया और ये कुछ ऐसा दिख रहा है। तो ये देखिए, मेरा राउंड शेप क्यूट सा मेकअप बॉक्स रेडी हो गया। आप इसको कहीं भी ट्रैवल करते समय लेकर जा सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने अपने earrings, bangles, lipstick and all, उसके बाद रबर बैंड्स रखे हैं। आप चाहे तो इसके अंदर कुछ भी रख सकते हैं, सिर्फ मेकअप का सामान नहीं, इसे हम पैड रखने के लिए नहीं तो अपने अंडरगारमेंट्स रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ मैं आपको अपने नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching my videos.